साथियों, आजादी के बात की सरकारों ने राजनितिक स्वार्त को जिस तर प्रात्फिक्ता दी और उसकी बहुत बड़ी शिकार भारतिय रेल रही है। आप पिछले 2014 के पहले के 25-30 रेल बजेट देख लीजिए। रेल मंत्री देश की पार्लामेंट में क्या बोलते थे। अगरी थे कि स्टॉपेज मिला कि नहीं मिला। ट्रेन वहां तक आती हैं मेरे स्टेशन तक आगे बढ़ी कि नहीं बढ़ी। देखे 21 सदी में यही सोच रही होती तो देश का क्या होता। और मैंने पहला काम किया रेल को अलग बजेट से निकाल करके भारत सरकार के बजेट में डाल दिया। और उसके कान आज भारत सरकार के बजेट के पैसे रेलेवे के विकास के लिए लगने लगे। पिछले दिरों देखा हैं दस्वकों में समय की पाबंदी। आपने हालत देखा है। कि ट्रेन पर में लोग यह नहीं देखने ही जाते किस प्लेट्फम पर कोको तेंड है। यही कारका में घर से कोगे वो समय मोबाइल तो था नहीं है स्टेशन पे जाकर के देखना कभी कितनी लेट है रिष्टेदारों को कहते भी रुके रहो पता नहीं ट्रेन कब आएगी वरना घर वापिस जाकर के फिर आएंगे यह रहता था स्वच्छता की समस्चे आशुरक्षा साउलियत हर कीच पैसंजर के नसीप पर छोड़ दी गई थी 2014 में देश में आज से 10 साल पहले नौर्स इसके छे राज्यों ऐसे थे जहां की राजधानी हमारे देश की रेलवे से नहीं जुड़ी थी 2014 में देश में 10,000 से ज़्यादा ऐसे रेल फाटक थे 10,000 से ज़्यादा जहां कोई व्यक्ति नहीं था लगातार एक्सिडेंट होते से और उसके कारण हमारे होनहार बच्चों को नवजमानों को हमें खोना पड़ता था 2014 में देश में सिरफ 35% रेल लाइनों का इलेक्रिफिकेशन हुआ था पहले की सरकारों के दिए रेल लाइनों का दोहली करण भी उनकी प्रात्मिक्ता महीं नहीं था इस परिस्थिति में हर पल कौन मुसिबते जेल रहा था कौन परोसानियों पीसा जाता था हमारे देश का सामान ने मान भी मद्यम्वर का परिवार भारत का छोटा किशान भारत के छोटे उद्यमी आप याद करिए रेलिवे रिजर्वेशन उसकी भी क्या हाल था लंबी लंबी लाइने दलाली कमिशन गंटों का इंतजार लोगों ने भी सोच लिया था कि अब ये हालत कभी नहीं समने माना था रेलिवे पर ऐसी है मुसिबत है चलो दो-चार गंटे सफर करनी है कर लेंगे चिला उमत यह परी जिनगी ही रेल की पट्री पर शुरू की है इसे मुझे भली पाती है रेलिवे का क्या हाल था साथियों भारतिय रेल को उस नर्क जैसे स्थिति से बार निकालने के लिए जो इच्छा शक्ति चाहिए थी वह इच्छा शक्ति हमारी सरकार ने दिखाई है अब रेलिवे का अभिकास सरकार की सरवोच्च प्राफिकताओं में से एक है हमने दस वर्सों में आउस्सत रेल बजेट को 2014 से पहले की तुर्णा में 6 गुना ज्यादा बनाया है और मैं आज देश को ये गारंटी दे रहा हूं कि अगले 5 साल में वो भारतिय रेल का ऐसा कार्य कल्प होते देखेंगे जिसके उन्होंने कल्पना भी नहीं की होगी आज का ये दिन इसी इच्छा सक्ति का जीता जाक्मा सबूत है देश का नवजवाम ताय करेगा उसको कैसा देश चाहिए कैसी रेल चाहिए ये दस साल का काम अभी तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है आज गुजरात, महाराट, यूपी, उत्रागन, कनाटक, तमेलाडू, दिल्ली, एंपी, तेलंगन, आंत्रप्रदेश, बियार, जारकन, पत्रिमंगार, उडिशा इतने राज्यों में बंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है जी और इसी के साथ ही देश में बंदे भारत ट्रेन की सेवाओं का शतक भी लग गया है बंदे भारत ट्रेनों का नेटवर्क अब देश के 250 से अधित जीलों तक पहुँच चुका है जन भावनाओं का सम्मान करते हुए सरकार बंदे भारत ट्रेनों का रूट भी लगातार बढ़ा रही है अम्दाबाद, जामनगर, बंदे भारत ट्रेन अब ध्वारिका तक जाएगी और मैं तो अभी अभी ध्वारिका में जाकर के डूप की लगा क्या आया हूँ अजमेर, दिल्ली, सराय, रुहिला, बंदे भारत एक्स्प्रेस अब चंडी घड तक जाएगी गोरकपूर, लखनव, बंदे भारत एक्स्प्रेस अब प्रयाग राज तक जाएगी और इस बार तो कुम का मेला होने वाला है तो उसका महतो और बढ़ जाएगा तिरुआनंधपुरम, कांसरगोड, मंदे भारत एक्स्प्रेस मंगलूरू तक विस्तार किया गया है